सुन्दर सा पॉंचो आपको सर्दी से भी बचाता है और एकदम सुन्दर अच्छा भी लगता है बनाने में भी आसान है अगर आप बस हलका सा क्रोशिया बुनना जानते हैं तो आप इसको बना सकते हैं साड़ी या जीन्स किसी के उपर भी पहनिए आए शुरू करते हैं एक तो सेंटर की लाइन जा रही है जिसके दोनों तरफ हम बढ़ाएंगे इसके साइस को वो भी हर राउंड में नहीं बढ़ाया जाएगा यही सेंटर की एक लाइन पीछे की तरफ भी जा रही है इन दो सेंटर की लाइन के बाद यह जो हमारी साइट्स हैं राइट तीन चावल और जो यह सेंटर वाला फूल है यह 4 डबल क्रोशिया, 2 चेन और 4 डबल क्रोशिया से बनाया गया है, 4 चावल, 2 चेन, 4 चावल, तो अब यह 10 हमारे इधर है, 10 हमारे इधर है और एक आगे पीछे, 22 हमारे यह फूल है, जिनको हमें स्टार्टिंग में शुरू कर तो यह 22 फूल के लिए हमको जग है चाहिए, वो हमें 4-4 चावल, 4-4 डबल क्रोशिया चाहिए, प्लस 4, तो 22 फ्लस 4 जो होते हैं हमारे 22 का जो हमने 4 से लिया और प्लस 4 किया, तो 92 हमको यह यहाँ पर डबल क्रोशिया चाहिए, तो हमें 91 चेन लेनी है, वो मैं बताऊंगे क्यों तो हम जो सबसे पहले शुरुआत करेंगे वो डबल उन से हम चेन बनाएंगे 91 अब यह 91 चेन बनाने के समय हमने थोड़ी सी चेन बनाई फॉर्स्ट चेन में हम गए और अभी यह हमारा सीधा था एकदम यहां हमने इस लूप में डाल लिया अब हम बाकी चेन इस तरह स इसे बनाएंगे तो यह जो हमारा रिंग है यह मुड़ता नहीं है ट्विस्ट नहीं होता यह एकदम सीधा रहता है और हमें कोई परिशानी नहीं होती तो इस तरह से हम 91 चेन बनाएंगे यह हमारी 91 चेन बन गई यह हमें ख्याल रखना है कि ना तो यह बहुत टाइट बुनना है हमें ना बहुत लूस चेन को बुनना है और यह हमारे सिर में गुश जाए बस इस बात का हमें ध्यान देना है कि comfortable आराम दायक यह हो अब यह इनको हम बंद करेंगे यह 91 हमारे हो गया इसको हमने slip stitch से बंद किया और अब हम अपनी जो अभी हमने double उन से chain बनाई थी अब उसको हम छोड़ देंगे अब हम single उन से आगे का काम करेंगे तो यह अब हमने बंद किया है और अब हम यहाँ पर यह तीन chain ले रहे हैं यह हमारा एक double crochet या एक चावल के बराबर हो गया इसलिए हमने 92 की जगह 91 chain ही ली थी कि यह हमारा एक बंद जाता है यहाँ अब इसके बार हम प्रत्य एक chain में एक एक double crochet बनाकर अपना first round पूरा करेंगे इस तरह से हम प्रत्य एक chain में एक एक double crochet बुनते जाएंगे अब जब हम यह बुनेंगे तो यह हमारा एकदम सीधा बुनकर आ जाएगा यह हमने बुना यह हमारा एकदम perfect है अब हम यहाँ पर आ गए जहां से हमने शुरुआत करी थी यहाँ पर आकर हम यह जो हमारी तीन chain हमने पहले ली थी यहाँ पर आकर हम इसको slip stitch से बंद कर रहे हैं फिर से हम तीन chain लेंगे और यहाँ पर यह हम एक double crochet लेंगे उसके बाद यहाँ पर हम दो chain लेंगे और फिर इसी जगह पर हम four चार बार double crochet या चार चावल बनाएंगे यह हमारा आगे वाला center का फूल है लेकिन अभी यहाँ पर हमने इसको अधूरा बनाया है जब हम lot कर आएंगे तो यहाँ पर हम इस circle को पूरा करेंगे और फिर हम यहाँ से अगला circle शुरू करेंगे तो यह हुआ अब इसके बाद हम तीन chain को जो नीचे के तीन चावल है तो यह हम यहाँ से देख लेते हैं फोर्थ में चौथी जगह में हम जाएंगे और वहाँ पर हम अपने side के 10 फूल जो है हमारे वो बनाएंगे एक ही जगह से हमने तीन double crochet लिए एक chain ली और फिर यहीं से हमने तीन बार और बनाया तीन चावल एक chain तीन चावल बनाए अभी फिर नीचे हमने यह एक दो तीन तीन को छोड़ा और फोर्थ में फिर से हम इस तरह से बनाएंगे तो यह हम दस फूलों की हमें जरूरत है उसके बाद हम पीछे का center वाला बनाएंगे यह starting वाला हमारा बड़ा फूल और उसके बाद यह हमने 10 दस जो हैं यह छोटे वाले फूल बना लिये हैं अब हम फिर से पीछे वाला जो हमारा center का बड़ा बनेगा वहाँ पर आएंगे तो यहां पर हम 4 बार 4 double crochet, 2 chain और 4 double crochet एक ही जगे से ले रहे हैं इसके बाद फिर हम दूसरी side वैसे ही छोटे वाले जो हैं 3 तीन वाले जो हैं वो हम बनाएंगे यह हमारा फिर से एक बड़ा फूल हो गया एक आगे का और एक पीछे का अब इसके बाद फिर हम चल रहे हैं वही तीन चोड़ना है तीन यह 1,2,3 को चोड़ना है और 4 में हमको बनाना है दो फूल के बीच में यहां और यहां यहां पर हम कोई chain नहीं ले रहे हैं सिर्फ यह direct हम बनाते चले जा रहे हैं यह brylon उन है पतली उन है आप माइक्रो भी एक उन आती है वो भी ले सकते है या और भी कोई पतली उन ले सकते हैं बहुत मोटी उन लेने से यह भारी हो जाते हैं फिर से नीचे तीन को छोड़ा स्किप किया और 4 में चोथे में हम बना रहे हैं यह जब हम लेते हैं एक दो तीन को छोड़के फोर्थ में तो यह दो उन उपर रखते हैं पूरा एकदम नीचे से नहीं ले रहे हैं तो अभी जैसा भी आपको करना है एक जैसा करना है इस बात का आपको ध्यान रखना है यह अब इधर हमारा यह 10 हो गए हमारे और इधर भी 10 हो गए और यह हमारा यह सेंटर का बन गया अब हम यहाँ पर आए हैं तो यहाँ पर अगर आपका एक चेंज जादा हो रही है तो आप 90 से भी शुरू कर सकते हैं नहीं तो यह हम यहाँ पर बनाएंगे तो यह ठीकी ब तो हमको double crochet यहां बनाने हैं यह जो हमारा शुरुवात वाली जगह है और फिर उसके बाद यह जो तीन chain की ऊपर जो हमारी यह आ रही है इसमें हमको slip stitch से इसको बंद करना है तो यह हमारा center का जो फूल है यह बन गया अब उसके बाद हमको एक और बार यहां पर slip stitch से लेना है और फिर यहां पर हम तीन chain लेंगे और एक double crochet फिर दो chain और फिर four times हम यहां पर double crochet लेंगे जैसे हमने शुरुवात में करा था starting जो करी थी हमने तब भी वो इसी तरह का हमारा फूल था यह यहां आधा कमी है वो हम lot कर आकर यहां पूरी करते हैं और वो इस तरह से पूरी हो जाएगे तो यह सब कुछ हमारा ठीक हो गया है यह शुरुवात हमारी ठीक हो गई है यह जो है यहां पर हम इसको tight कर देंगे गाट लगा देंगे उनको छिपा देंगे अब इसमें है बात कि इसको बढ़ाना कैसे कैसे है कब कब है इस पॉंचो को बढ़ाना कैसे है आईए वो थोड़ा हम देख लेते हैं फर्स्ट राउंड हमने बुना था दस दस दोनों तरफ सेंटर का एक एक बढ़ा अब उपर फूल है उसको बढ़ाना नहीं कह रहा है जब बिना फूल के उपर फूल डेवलप हुआ फर्स टाइम इसको बढ़ाना कहा हमने फिर हमने थर्ड सर्कल में भी बढ़ाया फिर फोर्थ सर्कल में भी बढ़ाया उसके बाद फिर हमने यहां पर नहीं बढ़ाया फिर उ दूसरा सेंपल है, इसमें भी हम थोड़ा देख लेते हैं, हमने second में बढ़ाया, third में बढ़ाया, fourth में बढ़ाया, उसके बाद फिर हमने एक rule बना लिया, कि हम दो में नहीं बढ़ाएंगे, और हर तीसरे में, third में बढ़ाएंगे, दो में नहीं बढ़ाएंगे, तीसरे में और एक और तरीके से हम ये पॉंचो शुरू करते हैं, लूप बना कर, ये भी बहुत आसान अच्छा तरीका है, ये मैं आपको लास्ट में बताने वाले हूँ, तो बढ़ाने का मतलब ये है, कि हम ये सेंटर वाले फूल पर हैं, उसके बाद यहाँ पर, ये वाली जो जगह है, यहाँ पर हम एक और, तीन डबल क्रोशिया, तीन चावल, एक चेन और तीन चावल, ये वाला फूल हमने यहाँ एडिशनल बना दिया, ये हमने एक एक स्ट् में ये राउंड में बढ़ाना हुआ, और बाकी फिर ये जो जितने हमारे फूल है, वो फूल के ऊपर ही फूल बनेगा, बीच के जो फूल है हमारे, उनके ऊपर, फूल के ऊपर फूल है, और बस ये सेंटर में हमको, दोनों तरफ एक एक फूल बढ़ाएंगे, तो अभी यहां पर हमने एक बार बढ़ाया है, लोट कर यहां, दूसरी बार यहां बढ़ेगा, लेकिन पीछे की साइड में मैं आपको अभी बढ़ा कर दिखाती हूँ, दोनों तरफ एक साथ कैसे बढ़ेगा, ये देखिए कितनी सुन्दर सी शेप आनी शुरू हो गई है, सार्द बढ़ा वाला फूल है, अब हम आए हैं और इसके बराबर में हम एक और एकस्ट्रा वाला जो बना रहे हैं, वो हम इस साइड में बनाएंगे, ये हमने तीन डबल क्रोशिया, एक चेन और तीन डबल क्रोशिया, ये हमारा एडिशनल, एक नया हमने बनाया है फूल, इसी से हमारा size बढ़ता है फिर इसके बाद हमने यहां center में हम अपना वही 4 बार बनाएंगे यहां double crochet और 2 chain लेंगे और फिर से 4 double crochet बनाएंगे फिर इस फूल के दूसरी side की जो जगह है यहां पे भी हमको एक extra वाला फूल बनाना है बस इस तरहे से यह हम बढ़ाते जाएंगे अपने size को और फूल के उपर फूल और यहां center में हमको एक-एक additional बनाना है हम हर तीसरी सलाई पर कर सकते हैं या थोड़ा सा वह आप बुनेंगे तो आप देखेंगे आपको समझ आएगा यह हमारे बढ़ गए दो फूल और अब हम हम इनको फूल के उपर फूल बना रहे हैं जिस round में हमको बढ़ाना नहीं होता है उस round में हम बस फूल के उपर फूल बनाते जाते हैं और center वाले फूल के उपर भी फूल बना लेते हैं आईए अब थोड़ा इसके size की बात कर लेते हैं, ये बहुत बड़ा extra large size का है, और इसमें लगभग 50 round बुने गए हैं, जो center की हमारी line है, ये इसकी लंबाई जादा होती है, जो आगे और पीछे आती है, जैसे आपने देखा, और ये जो sides है, इसकी लंबाई थोड़ी कम है, ये जो center वाली लंबा आई, वो इसकी लगभग 31-32 inch के करीब आई, जालर इसमें extra हुई, और ये जो side है, इसकी लंबाई लगभग 27-68 inch के करीब है, ये बहुत बड़े size का है, आप इससे 5 inch छोटा भी बना सकते हैं, तो वो center में हम जब छोटा करेंगे, तो वो side अपने आप छोटी हो जाएंगी 40 या 42, 40-42 राउंड लेकर अगर आप बनाएंगे तो भी काफी अच्छे size का poncho बन जाएगा, डबल उन से ये हमने chain बनाई हुई है, simple chain है एकदम, इसकी हम डोरी गले में डालेंगे और इसी में हम वो लड़ू, गोल गोल जो है, वो हम लटकाएंगे, ये हम swing से लेकर center से start करेंगे, आप हर तीसरी, तीन double crochet नीचे, तीन उपर ऐसे भी कर सकते हैं, दो के नीचे उपर से भी निकाल सकते हैं, दो हमने नीचे करेंगे, दो ही के उपर से ऐसे करके निकाल लिया, डबल उन लेकर हम तीन chain बनाएंगे, हम गोला बनाने जा रहे हैं हम, तीन chain बनाई हमन और अब first शुरुआत में हमने इसको लेकर loop बना रहे हैं हम, आप जितना छोटे से छोटा loop बना सकते हैं उतना ही अच्छा होगा, फिर हमने दो chain ली हैं अभी शुरुआत में, और अब यह जो बीच में circle बन गया, यह जो हमारा गोला बन गया है, इसमें से हम इसमें यह double crochet ब बनाया, अब हम यह जो पहली वाली शुरुआत है, वहाँ पर आके हमने slip stitch से इसको बंद किया, फिर हम दो chain ले रहे हैं, और अब हम 10 के उपर 10, जो हमारे 10 double crochet हैं, उनके उपर, फिर से हम 10 double crochet 10 चावल फिर से बना रहे हैं, 10 चावल के उपर 10 चावल, यह देखिए इसने यह कटोरी की shape ले ली है, अब हम starting में आये और यहाँ पर हम इसको फिर से slip stitch से बंद करेंगे, यह extra one हमारी बची हुई है, इससे हम अगर यह यहाँ gap दिखाई देता है, तो सुई में डाल के खीच के इसको भी बंद कर सकते हैं, अभी हम यहाँ चोड़ देंगे, अब इसके ब बार लिया, फिर हमने दूसरे gap में से लिया, तो यह इसको हमने मिला कर यह बनाया एक, उन लपेटी एक जगह से लिया, बिना उन लपेटे हुए दूसरी जगह से लिया, और इसका एक double crochet या एक चावल जैसा बुन दिया, तो इस तरह से यह हमारा घट गया, और यह एकदम shape इसकी goal होती जा रही है, यह इसकी shape goal हो गई, फिर से आके हमने slip stitch से बंद कर लिया है, अब हम कोई बची हुई oon, या तो आपके पास वो जो wool होती है, जो भी चीज है, आप किसी भी चीज से इसकी filling कर दीजे, यह मैं दिखा रही हूँ, आप same color की oon डालेंगे, तो बहतर होगा, दिखाई नहीं देता है उससे बाहर, यह हमने इस तरह से इसको अंदर घुसा दिया, और अब हम इसको बंद कर देंगे, पूरा यह जो हमारा यहाँ पर है, यह हम लेंगे इस तरह से, दो को लेकर एक साथ, एक और round हम लगा लेते हैं, tight tight करना है हमको, और फिर यह एकदम हमारा बंद हो जाएगा, अब हम single crochet से कर रहे हैं, इसको लेकर दो जगह से निकालके, last में आकर, यह आप देख रहे हैं, बंद हो गया है, अब इसको जहां से भी आपको लग रहा है कि खुला हुआ है, तो यह crochet घुसाईए, उन निकालिए और इसको बंद कर दीजे इस तरह से यह हमारा गोला जो है, यह बंद कर तयार है, यह सुई में हमने उन ली है, और अब हम इसको यहाँ पर अच्छे से जोड़ देंगे, कुछ मजबूती से हमको इसे जोड़ना है, और फिर अंदर ही अंदर हम उन छिपा देंगे इसकी, इस तरह से यह लेकर, इन यह लूप बनाकर जो हम क्रोशिय का पॉंचो शुरू करेंगे, वो कैसे बनाना है, वो देखिए, यह जहाँ सलाई मैंने डाली, यह लूप है, इनके अंदर ही हमने वो अपना फूल शुरू किया था, तीन चेन बनानी है, आप चार भी बना सकते हैं शुरू आत में, अगर यह पहली वाली बहुत टाइट है, तो आप फोर चेन ले लिजिए, उसके बाद उन लपेटी, जैसे डबल क्रोशिय के लिए लपेटते हैं, और पहली वाली चेन में जाकर हमने एक डबल क्रोशिय ब यह उन लपेटेंगे, और यह जो यहाँ गैप है, इसमें जाकर इस तरह से धीला धीला, यह हम डबल क्रोशिय बुन रहे हैं, फिर से हमने तीन चेन ली उन लपेटी, इस गैप में गई यह जो यहाँ पर गैप है, और यह हमने इस तरह से लपेटा, तो यह हमां को एक पूंचो में 22 स्पेस चाहिए, जहां से हम फूल उठाएंगे, तो हम यह बाइस बार बनाएंगे, और उसके बाद हम इसको यहाँ पर आकर स्टार्टिंग में आकर, स्लिप स्टिच से बंद कर देंगे, और उसके बाद यह हम अपने बुनाई शुरू कर देंगे, जो भी जालर कैसे लगाएं, इसके दो वीडियो हैं, उसके लिंक आप दिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर देखें, मैं थोड़ा सा यहां दिखा देती हूँ, वहां बहुत वेराइटी की जालर लगानी बताई गई है, तो जैसे अभी हमने यहां पर लिया है, यह 8, 8 धागे हमको दिखाई दे रहे हैं, और आप अपना कोई भी साइज ले लिजे, जिस भी साइज का आपको जालर लगानी है, यह हमने काटा, और यहां पर यहां भी और यहां भी, दोनों जगे हम लगा रहे हैं, इसमें भी लगा रहे हैं, इतना पास पास लगा रहे हैं, इसलिए हमने थोड़ी कम only है, अगर दूर दूर लगाते हैं, तो आप 10 भी कर सकते हैं, 11 भी कर सकते हैं, इसको हमने इस तरहें से double करके पकड़ा, और यह यहां से निकाल लिया, और इसके बाद यह जो बीच की जगा होती है, इसमें से हम इसको निकाल लेते हैं, यह सबसे आसान है, लेकि और लास्ट में यह छोटे बड़े हो जाते हैं, तो इसको एक समान करने के लिए आप काट सकते हैं, एक साथ रखके इनको इस तरहें से काट दीजिए, बहुत ही सुन्दर, आशा है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, सार्दा निटिंग चैनल को सब्सक्राइब क भूलिएगा, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप मिस्स ना करें, धन्यवाले,